नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आरजी स्मार्ट क्लास में। आज इस वीडियो में हम CTET एग्जाम के लिए SST के प्रैक्टिस सेट 3 को सॉल्व करेंगे। आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। और हाँ, चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत का शासन कब प्रारंभ हुआ था? 1106, 1206, 1306 या 1406? सही उत्तर है ऑप्शन बी 1206। भारत में दिल्ली सल्तनत का जो शासन है वो 1206 ईस्वी से प्रारंभ हुआ था। अगला प्रश्न है, अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक, अलाउद्दीन खिलजी, बलबन या मोहम्मद बिन तुगलक? सही उत्तर है ऑप्शन ए कुतुबुद्दीन ऐबक। अजमेर में ढाई दिन का जो झोपड़ा है वो कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा बनवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुतुब मीनार का निर्माण किस शासक ने पूरा किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, फिरोज शाह तुगलक या अलाउद्दीन खिलजी? सही उत्तर है ऑप्शन बी इल्तुतमिश। कुतुब मीनार का निर्माण इल्तुतमिश के द्वारा पूरा कराया गया था। अगला प्रश्न है, चंगेज खान ने जलालुद्दीन का पीछा करते हुए किसके शासनकाल में भारत की सीमाओं पर आक्रमण किया था? इल्तुतमिश, बलबन, कुतुबुद्दीन ऐबक या नसीरुद्दीन खुसरो? सही उत्तर है ऑप्शन ए इल्तुतमिश। चंगेज खान ने जलालुद्दीन का पीछा करते हुए इल्तुतमिश के शासनकाल में भारत की सीमाओं पर आक्रमण किया था। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध फारसी त्यौहार नौरोज की शुरुआत किस शासक के द्वारा की गई थी? अलाउद्दीन खिलजी, बलबन, इल्तुतमिश या फिरोज शाह तुगलक? सही उत्तर है ऑप्शन बी बलबन। प्रसिद्ध फारसी त्यौहार नौरोज की शुरुआत बलबन के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न है कि वे दो वंशज कौन थे जिन्होंने खिलजी शासकों से तत्काल पहले और बाद में शासन किया था? गुलाम तथा लोदी, गुलाम तथा तुगलक, सैयद तथा लोदी या तुगलक तथा लोदी? सही उत्तर है ऑप्शन बी गुलाम तथा तुगलक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिल्ली के खिलजी सुल्तान कौन थे? मंगोल, तुर्क, अफगान या इनमें से कोई नहीं? सही उत्तर है ऑप्शन बी तुर्क। दिल्ली के जो खिलजी सुल्तान थे वो तुर्क थे। अगला प्रश्न है कि स्वयं को दूसरा सिकंदर अथवा सिकंदर सानी कहने वाला सुल्तान कौन था? बलबन, मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी या सिकंदर लोदी? सही उत्तर है ऑप्शन सी अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी ने स्वयं को दूसरा सिकंदर या सिकंदर सानी कहा था।
अगला प्रश्न है, सल्तनत वंश की विशालतम स्थायी सेना जिसका भुगतान सीधा राज्य द्वारा किया जाता था, किसके द्वारा बनाई गई थी? अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, इल्तुतमिश या सिकंदर लोदी? सही उत्तर है ऑप्शन ए अलाउद्दीन खिलजी। अगला प्रश्न है, मलिक काफूर किसका सेनापति था? अलाउद्दीन खिलजी, कुतुबुद्दीन ऐबक, सिकंदर लोदी या हुमायूं? सही उत्तर है ऑप्शन ए अलाउद्दीन खिलजी। मलिक काफूर अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति था। मदुरई तक सफलतापूर्वक बढ़ने वाला दिल्ली का सेनापति कौन था? मोहम्मद गौरी, खिज्र खां, मलिक काफूर या मोहम्मद बिन तुगलक? सही उत्तर है ऑप्शन सी मलिक काफूर। मदुरई तक सफलतापूर्वक बढ़ने वाला दिल्ली का सेनापति मलिक काफूर था। अगला प्रश्न है, बाजार विनिमयन प्रणाली की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? अलाउद्दीन खिलजी, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश या मोहम्मद बिन तुगलक? सही उत्तर है option A Alauddin Khilji. Next question है, वह सुल्तान कौन था जिसने खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार कर दिया था? अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, कुतुबुद्दीन ऐबक, कुतुबुद्दीन मुबारक या इनमें से कोई नहीं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option A Alauddin Khilji. Next question है, निम्नलिखित में से भारत का तोता किसे कहा जाता है? अमीर खुसरो, अबुल फजल, बारबक शाह या इनमें से कोई नहीं? सही उत्तर है ऑप्शन ए अमीर खुसरो। अमीर खुसरो को भारत का तोता कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से बलबन से लेकर गयासुद्दीन तुगलक तक सभी सुल्तानों के संरक्षण का किसने उपयोग किया था? बदायूनी, जियाउद्दीन बरनी, अमीर खुसरो या इनमें से कोई नहीं? सही उत्तर है ऑप्शन सी अमीर खुसरो। बलबन से लेकर गयासुद्दीन तुगलक तक सभी सुल्तानों का संरक्षण जो है उसका उपयोग अमीर खुसरो के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है कि किस कारण से मोहम्मद बिन तुगलक असफल व्यक्ति था? वह व्यवहारिक राजनेता नहीं था, वह विक्षिप्त था, उसने राजधानी दूसरे शहर को बनाया था या उसने चीन के साथ युद्ध किया था? सही उत्तर है ऑप्शन ए वह व्यवहारिक राजनेता नहीं था। अगला प्रश्न है, वर्तमान दौलताबाद जहां मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली से राजधानी को स्थानांतरित किया था, किसके समीप स्थित है? भोपाल, औरंगाबाद, मैसूर या निजामाबाद? सही उत्तर है ऑप्शन बी औरंगाबाद। अगला प्रश्न है, ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाने वाला दिल्ली का सुल्तान कौन था? मोहम्मद तुगलक, फिरोज तुगलक, बलबन या अलाउद्दीन खिलजी? सही उत्तर है ऑप्शन बी फिरोज तुगलक। ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाने की शुरुआत दिल्ली के सुल्तान फिरोज तुगलक के द्वारा की गई थी।
अगला प्रश्न है कि किस वंश के शासकों ने सबसे अधिक समय तक शासन किया था? तुगलक वंश, गुलाम वंश, खिलजी वंश या लोदी वंश? सही उत्तर है ऑप्शन ए तुगलक वंश। तुगलक वंश के शासकों के द्वारा सबसे अधिक समय तक शासन किया गया था। निम्नलिखित में से किस शासक ने सती प्रथा रोकने का प्रयास किया था? मोहम्मद बिन तुगलक, जलालुद्दीन खिलजी, फिरोज तुगलक या अलाउद्दीन खिलजी? सही उत्तर है ऑप्शन ए मोहम्मद बिन तुगलक। यात्री इब्न बतूता कहां से आया था? मोरक्को, फारस, तुर्की या मध्य एशिया? सही उत्तर है ऑप्शन ए मोरक्को। यात्री जो इब्न बतूता है वो मोरक्को से भारत आया था और मोरक्को जो है ये अफ्रीका में स्थित है, अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। अगला प्रश्न है कि लोदी वंश का संस्थापक कौन था? सिकंदर लोदी, बहलोल लोदी, इब्राहिम लोदी या इनमें से कोई नहीं? सही उत्तर है ऑप्शन बी बहलोल लोदी। लोदी वंश का संस्थापक जो है वो बहलोल लोदी था। अगला प्रश्न है कि दिल्ली सल्तनत का शासन कब समाप्त हुआ था? 1526, 1527, 1545 या 1546? सही उत्तर है ऑप्शन ए 1526। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित शासकों में से बीजापुर में प्रसिद्ध गोल गुंबज का निर्माण किसने किया था? मोहम्मद आदिल शाह, महमूद खां, यूसुफ आदिल शाह या इनमें से कोई नहीं? सही उत्तर है ऑप्शन ए मोहम्मद आदिल शाह। मोहम्मद आदिल शाह के द्वारा बीजापुर में प्रसिद्ध गोल गुंबज का निर्माण कराया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम मुगल बादशाह कौन था? बाबर, अकबर, हुमायूं या शाहजहां? सही उत्तर है ऑप्शन ए बाबर। भारत का जो पहला मुगल बादशाह था वो बाबर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाबर ने तुजुके बाबरी नामक अपने संस्मरण किस भाषा में लिखे थे? तुर्की, अरबी, फारसी या मंगोल? सही उत्तर है ऑप्शन ए तुर्की। बाबर के द्वारा जो है तुजुके बाबरी जो है वो तुर्की भाषा में लिखी गई थी। अगला प्रश्न है कि बाबर की मृत्यु कहाँ हुई थी? आगरा, लाहौर, काबुल या दिल्ली? सही उत्तर है ऑप्शन ए आगरा। बाबर की मृत्यु जो है वो आगरा में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिल्ली में पुराना किला का निर्माण किस शासक के शासनकाल में हुआ था? हुमायूं, शेरशाह सूरी, अकबर या इनमें से कोई नहीं? सही उत्तर है ऑप्शन ए हुमायूं। दिल्ली में पुराना किला का जो निर्माण है वो हुमायूं के शासनकाल में कराया गया था। अगला प्रश्न है, टोडरमल किसके दरबार में रहता था? हुमायूं, शेरशाह सूरी, बाबर या अकबर? सही उत्तर है ऑप्शन बी शेरशाह सूरी। टोडरमल जो है वो शेरशाह सूरी के दरबार में रहता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईने अकबरी पुस्तक के लेखक कौन थे? अबुल फजल, फिरदौसी, जहांगीर या इनमें से कोई नहीं? सही उत्तर है ऑप्शन ए अबुल फजल। प्रसिद्ध जो पुस्तक है आईने अकबरी वो अबुल फजल के द्वारा लिखी गई थी। तो फ्रेंड, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें ताकि हम इस तरह के और वीडियोस बनाते रहें, और आप इस वीडियो को फेसबुक एवं व्हाट्सएप पर भी शेयर कर सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। तो आज के लिए इतना ही, देखते रहिए आरजे स्मार्ट क्लास। धन्यवाद।